गुद्मानिंग फ्रेंट्स तोडे वी विल सॉल एक्सराइज 4.3 इन 9th स्टेंडर सब्जेक्ट मैथ चैप्टर 4 लिनियर एक्वेशन इन 2 वेरियेबल फ्रेंट्स आज हम लोग एक्सराइज 4.3 में 1st question ड्राग ग्राफ of following linear equation in 2 variables तो दोस्तों यहाँ पे 1st question में 1st question है 1st में 1st x plus y equal to 4 this is linear equation in 2 variable variable कौन कौन से है x and y इसी को हमें ग्राफ पे इस line को सो करना है तो सबसे पहले दोस्तों इस equation को solve करेंगे तो y equal to आपका आएगा 4 minus x y equal to 4 minus x तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि linear equation in 2 variables जो आपका given है उसमें y equal to जो भी आपको find होता है उसको पहले find करना है इसके बाद आपको इस तरह से एक table create करना है table इसलिए create करना है तो यहाँ पे आप write करोगे x यहाँ पे y आप x की कुछ values आप अपने according ले सकते हो जैसा कि मैं यहाँ पे कुछ values ले रहा हूं minus 2, minus 1, 0, 1, 2 3 भी आप ले सकते हो कोई भी value आप अपने according ले सकते हो number line पे आपको पता होगा कि यह number line है यहाँ पे 0 होता है right side में 1, 2, 3, either minus 1, minus 2, minus 3 इस तरह से तो इन में से कोई continue 4-6 या अपने according आपके पास जैसा भी page अब लेबल हो उसके according आप ले सकते हों तो यहाँ पे दोस्तों मैं x की value minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3 इन सब के लिए y की value find करूँगा, तो दोस्तों मैं यहाँ roughly आपको बता रहा हूँ कि y equal to आपका है 4 minus x, तो y equal to 4 minus x की value minus 2, तो यहाँ पे minus 2 put कीजिए तो आपका आगया y equal to 4 plus 2, इस तरह से y equal to 6 आगया आपका अंसर means minus 2 पे x equal to minus 2 पे y की value आएगी 6, दोस्तों इसी तरह से हम लोग दूसरी value ले सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे दूसरी value x equal to minus 1, तो y equal to आपका है 4 minus x, 4 minus minus 1, 4 plus 1, इस तरह से 5, minus 1 पे आपका आगया 5, सेम इसी तरह से x की value आप 0 put करोगे, तो यहाँ पे y equal to 4 होगा, x की value 1 put करोगे, तो यहाँ पे 3 होगा, x की value 2 put करोगे, तो यहाँ पे 2 होगा, x की value 3 put करेंगे, तो यहाँ पे 1 होगा, इस तरह से आप calculate कर सकते हो, अब इसी को हम graph पे so करेंगे, x equal to minus 2, यहाँ पे यह आपका x, x dash है, और यह आपका y, y dash है, तो यहाँ पे x equal to minus 2 पे, y equal to value आपका क्या है, 6, तो उपर आप 6, यहाँ पे आपका, 6 आपका लगभग यहाँ पे आएगा, यह point आपको मिल गया, 6, तो x equal to minus 1 पे, y equal to 5, minus 1 पे, y की value आपकी 5 है, तो लगभग यह point आपको मिलेगा, x equal to 0 पे, y equal to 4, 0 पे y की value 4 आ रही है, 1 पे 3 है, तो 1 पे आप उपर 3 की तरब जाएगे, इसके बाद 2 पे 2 है, 2 पे, यहाँ पे 2 आएगा, and 3 पे 1 आ रहा है, तो 3 पे 1 इस तरह से, इसके बाद अगर 4 पे आप count करते हैं, तो 4 पे 0 आ जाएगा, 5 पे अगर count करते हैं, तो minus 1 होगा, तो नीचे की तरब हाप आओगे, इस तरह से आप जैसे जैसे, x की value बढ़ाते जाओगे, y की value नीचे आती जाएगे, अगर हम 6 की बाद करें, तो यह minus 2 हो जाएगा, यहाँ पे ऐसे, तो आपको 4 से 6 value calculate करनी है, और उस point को आपको join कर देना है, इस तरह से आप इसको join करोगे, तो यह सीधी line मिलेगी, यही हुआ, x plus y equal to 4, x plus y equal to 4, this is linear equation in 2 variable, इसका जब आप graph draw करोगे, तो यह सीधी line बनती है, इसलिए इसको कहा गया है, linear equation in 2 variable, दोस्तो अब हम लोग इसका second question देख लेते हैं, ओके friends, अब हम लोग second question देख लेते हैं, second equation is x minus y equal to 2, जैसा कि आपको मैंने बताया कि y equal to something आएगा, तो यहाँ पी minus y equal to आपका होगा 2 minus x, x को इस side ले जाएगे, तो minus x हो जाएगा, y equal to, अब यह minus right side में गया, तो जो plus है वो minus, जो minus है वो plus, तो यहाँ पी x plus में होगा, और 2 minus में हो जाएगा, तो y equal to आपका आगया, x minus 2, और इसी से हम लोग x and y की values find करेंगे, calculate करेंगे, यहाँ पे मैं write करता हूँ x, यहाँ पे y, अब कुछ values x की आपको consider करनी है, यहाँ पे जैसे minus 2, minus 1, 0, 1, 2, आपको 3 लेना है, तो 3 भी ले सकते हो, एक value में calculate करके, आपको बता रहा हूँ, y equal to x minus 2, तो y equal to x की value, आपने minus 2 रखी है, तो यहाँ पे minus 2, minus 2, तो y equal to आपका आगया minus 4, तो means, यहाँ पे हम लोग write करेंगे minus 4, x की value अगर हम लोग, x की value अगर हम लोग, यहाँ पे minus 1 पुट करते हैं, तो y equal to minus 1 minus 2, तो y equal to आगया minus 3, तो यहाँ पे minus 3, x की value 0 पुट करोगे, तो 0 minus 2 minus 2, x की value 1 पुट करोगे, 1 minus 2 minus 1, x की value 2 पुट करेंगे, तो 2 minus 2 equal to 0, सेम इसी तरह से x की value 3 पुट किये, 3 minus 2 equal to 1, इस तरह से आप x की value कोई भी चूज कर सकते हो, और यहाँ पे उसके according y की value आपको मिल जाएगी, अब दोस्तों इसको हम Cartesian plane, जिसको आप Cartesian plane के नाम से जानते हैं, x, x dash and y, y dash, यानि यहाँ पे हम plotting इसकी करेंगे, तो पहला point है minus 2, x equal to minus 2 पे y की value है minus 4, तो minus 4 नीचे की तरफ आपको आना है, minus 4 आपका लगभग यहाँ पे आएगा, x equal to minus 2 पे y की value minus 4, सेम इसी तरह से x equal to minus 1 पे y equal to minus 3, तो यहाँ पे यह point मिला आपको, x equal to 0 पे minus 2, 0 पे minus 2, अब 1 पे minus 1 होगा, 2 पे 0 है, 3 पे 1 है, तो उपर की तरफ जाएंगे, अगर हम लोग 4 का calculate करें, तो 4 minus 2 equal to 2 होगा, तो यहाँ पे 4 पे आपका 2 आजाएगा, तो इस तरह से और सारी values आप ले करके x की y की value find कर सकते हो, तो यह points आपको मिले, इनको आप join करोगे, तो एक सीधी line मिलेगी, और इसको हम कहेंगे, x minus y, x minus y equal to 2, इस तरह से इस equation की line आपको मिल गई, I hope you will like this video and share it maximum, thank you. झाल, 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